तो दोस्तों जैसे आप अपनी स्कूटी पर आते हो यहां पर आपको जुकी मिलती वह थी फिलिप की यहां पर टॉच भी रहती है ना तो यहां पर जैसे आप यह दबाएंगे तो यह हो जाती है फर्स्ट टैम जब आप आई क्यूब पर बैठेंगे तो आपको बड़ा ही यहां जाती है बैटरी का परसेंटेज और किलोमेटर तो एकदम से आपको चालू नहीं करना है जैसे आप यह चालू करेंगे गाड़ी तो इसको लोड ले लिन दिया करो आप डारेट चालू कर सकते हो बाकी नॉर्मल जाप पूरा ऐसा इसको रेडी हो जान दिया करो है न इसके बाद यह अपनी बटन को दबाएंगे थोड़ा सा होल्ड करेंगे यह तो यहां हो जाता है इसका इको नॉमी मोड चालू इसके बाद आप सेंपल ही छोड़ दो सब कुछ अब यह इसके बाद आप जैसे एक्सिरेटर लेंगे हलका सा और यह गाड़ी हमारी चलने ल और चाहिए तो आपको करना क्या है कि अपनी गाड़ी को फिर से continue चलाना है और इसके बाद फिर से अगर मोड दबाएंगे दोस्तों देखो यहां पर हम फिर से मोड दबाएंगे तो यह यहां पर आगया पावर पावर के बाद हम फिर से दबाएंगे तो यह आगया पाव पावर की स्पीड फिर यह तरीके से तो एक चीज़ का याद रखना कि जब आप पावर मोड लगाएं तो पावर मोड से इको मोड वो तब होगा स्विच जब गाड़ी के स्पीड 40 के नीचे हो 40-45 के ऊपर का गाड़ी रहेगी तो मोड काम नहीं करेगा एकोनोमी से पावर म मोड ठीक है अब इसके बाद मानलो आपको गाड़ी को थोड़ा सा रिवर्स करना है तो आपको वहां पर लगाना पड़ेगा अब अपना पार्किंग मोड दो तो डिरेक यहां पर ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि यहां पर अपनी गाड़ी डिरेक पीछे हो जाए तो यह बन तो यहां आप देखो यहां आगया पार्किंग मोड फॉर्वर्ड एंड रिवर्स तो जो फॉर्वर्ड है मतलब गाड़ी हमारी फॉर्वर्ड आगे की तरफ होगी और यहां लेखा है रिवर्स तो रिवर्स के साथ आप देखेंगे बीप बीप ऐसी अब आ जाती है तो फिर हम जैसे गाड़ी को हलका सा एक्षिडेटर लेंगे तो यह हमारी गाड़ी होने लगी पीछे और फिर से हमें इसको दबाएंगे फॉरवर्ड में तो यह अब गाड़ी हो जाएगी हमारी आगे अब इसके बाद बहुत से लोगों का कंफूजन रहता कि भाई अब पार् का कोई काम नहीं करेगा तो फिर से हटाना पढ़ेगा तो फिर से ब्रेक दबांकर आपके हमें थोड़ा देर पी दबाना पड़ेगा यह आगे हमारा नॉर्मल और इसके बाद हम जैसे फिर से करेंगे यह आगे कोनोमीu मूड तो यह रहती है भाई प्रोसेसिंग डूल सक के बाद यह लग गया हमारा एक चीज़ ख्याल रखना एक चीज़ का और कि अगर आप एक्षिटर के साथ चालू करते हैं तो यहां पर क्लोस थोटल वर्निंग आ जाएगी अब देखो जैसे यह चालू किया मैंने गाड़ी अपनी है और मैं अपना एक्षिटर को इतना ले क यह मोड मत दबाना नॉर्मल चालू करना खास बात दोस्तों यह चीज़ और याद रखना है कि इस गाड़ी में होता है साइड इस्टेंड कट आफ सेंसर ठीक है मतलब कि अगर आप परिशान हो रहे हैं कि अपकी गाड़ी क्यों नहीं चल रही देखो यह मैंने गाड़ी जैसा कि मैंने बताया कि आपको गाड़ी चालू करना है ब्रेक दबाना है और यह मोड चालू करना तो गाड़ी चालू हो जाएगी लेकिन देखो यहाँ पर भी सब बना है लेकिन यहाँ पर मैं ब्रेक भी दबा रहा हूं और यह मोड भी दबा रहा हूं तो भी हमारी गा आता हूं जैसे मैं साइट लगा यह वर्निंग आ गई जैसे साइट रटेगा आपका ए मोड फिर चालू हो जाएगा और गारी चलाते चलाते गलती से लिए अगर आप स्टैन लगा लेते हैं फिर से देखो यह मैं श्टैन लगाता हूं तो यह आटोमेकर यहां से टोटाउ क पारकें इसको दबाई के बाद आप देखेंगे कि आपके चारो इंडिकेटर चालू हो जाते हैं को इसके बाद दोस्तों आता है इसका है तो एप से कैसे होता है कैसे कैसे आप करके चलाना है इसकी उपर वह kennedy को एक डेडिकेट वीडिए लिए बैक चंडmpr लेके आहुं यह करो यह हमारी खुल गई डिक की डिक की पे आपको यहां पर एक युस भी चार्जर भी मिल जाता तो अब आपने मोगल को चार्ज कर सकते हैं इसके बाद डिक की लगाना कैसा है दोस्तों इसकी यह ऐसे करके आप दबागे तो नहीं लगेगा इसको ऐसा करके यह हलका शब पुस्ट करेंगे यह कट से आवा जाएगी तो हमारी डिक्की भी लग जाएगी तो सिंपल से इस तरीके से आप चला सकते हैं अपनी टीविएस आइक्यूब को अच्छा इसके बाद एक ब्रेकिंग के टाइम आप यह चीद ध्यान रखना कि जब आप गाड़ी चलाएं और अच्छी लगाना है तो आपको यहां पर गाड़ी की कंट्रोल इंची मिल जाएगी दोस्तों तो यह रहिए भाई ठीवेस आईक्यू आप इसको चलाने की जो हैवेट है वह आपको धीर धीर बन जाएगी अचाना से तो बनेगी नहीं तो दोस्तों वीडियो कैसे लगी जानकारी आपके काम की है यह नहीं कमेंट करके जरूर बताना मिलते हैं हम बहुत जल्द हमारी दूसरी वीडियो पर